जनाब रात पर जागना आपकी यादाश के लिए नुकसान दो सकता है और बहुत सारे बच्चे हम देखते हैं जो एक्जाम से पहले रात पर जागते हैं उसमें पढ़ते हैं तो ये एक तहकीक हुई है ये मैं बिल्कुल नहीं कह रही है ये रिसूर्च कह रही है कुछ ऐसे तालेबल जो इम्तहानात से एक रात कावल जागते हैं और कोशिश करते हैं कि सब कुछ उनको जहनेशीन हो जाए और जाद से जादा लोग कर भी लेते हैं कि वो एक जाद से दो दिन पहले या एक दिन पहले पूरी रात जागते हैं और उसके बाद एक्जाम देके तसली से बैठ जाता है लेकिन कुछ नए अलफाज सीखने की और फिर तमाम रात जागे आप तो आपके जो लॉंग मैमरी है उसमें चीजे सेव नहीं होती है यानि कि बहुत टेंप्रिरी सी वो चीजे होती हैं कि अगर आप रात को जागरे हैं और आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है तो इन टेंप्रिरी चीजों से बचने के लिए आपको अपनी नींद पूरी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अज़सनाब ये रिसर्च की गई कि बहुत सारे लोगों ने जो आपके याद किये गए अलफाज हैं उनकी यादा चन्द रातों के बाद या पर चन्द हफतों के बाद जाची गई और जो रात को नीन पूरी करते हैं, उनमें हाफ़जे की सूरतियाल रात की नीन पूरी ना करने वालों के मुकाबले में में काफी हध तक बेहतर थी नीन सीखने कामले मरकजी के दार अदा करती है डेफिनिटली सीखने कि आपकी हर एक्टिविटी में अगर आप नीन पूरी नहीं करें आपको बहुत सारे मसाइल होते हैं अगर आप सोते हुए पढ़ने ही रहे होते हैं तो आपका दिमाग बैसिकली वरकिंग में होते हैं और आप बिशे खुद सो रहे होते हैं तो आप कभी भी इस तरह से चीजों को अपने हाफ़ एका जिसको आप कहते हैं जादा अरसा याद रहने वाली चीज पूरा साल कुछ नी पढ़ा दो राते लगाई पढ़ लिया लेकिन बहुत सारे बच्चे तो डेफिनेटली पढ़ते भी हैं लेकिन एक रात जो जागने वाला कॉंसिप्ट है और इसमें पढ़ने वाला वो टेंप्रेरी तो आपको फाइदा देते लेकिन फॉर्द लॉंग हवाले से रिजल्ट